Hello students, CBSE term 2 exam से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आई है। अपडेट क्या है चलिए मैं बताता हूं। जैसा कि आप यहां देख पा रहे हो, इस बार CBSE अपने वेबसाइट पे टर्म 2 सैंपल पेपर जो अपलोड करेगी वो हर सब्जेक्ट के 2 सैंपल पेपर अपलोड करेगी। जी हाँ, एक सैंपल पेपर 100% ऑब्जेक्टिव बेस्ड होगा, दूसरा सैंपल पेपर 100% सब्जेक्टिव बेस्ड होगा। ठीक है, अब इस न्यूज को थोड़ा और डिटेल में जान लेते हैं। तो जैसा कि बच्चों आपको पता है कि कोरोना के केसेस अभी खत्म नहीं हुए हैं, कोरोना का न्यू वेरिएंट ओमिक्रॉन अपना असर दिखा रहा है। ठीक है, टर्म 2 का जो एग्जाम है वो सब्जेक्टिव होगा ऑब्जेक्टिव होगा अभी क्लियर नहीं है। तो इसीलिए बच्चों को दोनों पैटर्न की तैयारी कराने के लिए कमेटी ने यह बोला है कि हम दो टाइप के सैंपल पेपर अपलोड कर देंगे हर सब्जेक्ट के। एक तो जैसे आपको पता है कि सब्जेक्टिव होगा, एक 100% ऑब्जेक्टिव होगा, ताकि बच्चा दोनों तरीके से तैयार रहे, है ना, टर्म 2 के एग्जाम के लिए। ठीक है, और जो एग्जामिनेशन जो टीम है उसने CBSE को यह भी सजेस्ट किया है कि जो सैंपल पेपर अपलोड किए जाएंगे सब्जेक्टिव बेस्ड, उसमें क्वेश्चन 2 मार्क्स से लेकर 5 मार्क्स से पूछे जाएं, है ना। और एक पॉइंट और नजर आ रहा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आपको पता है कि CBSE लगभग नया पैटर्न लाती ही है, है ना, और इस बार टर्म 2 में ये जो नया पैटर्न आया है वो क्या है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन। जी हाँ, CBSE ने ब्रिटिश काउंसिल के साथ कोलैबोरेशन करके इस बार टर्म 2 में कुछ कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन भी पूछेगी, ताकि बच्चों की क्रिटिकल एनालिसिस, उनका थिंकिंग पावर को एनालाइज किया जा सके, वो कितना समझते हैं और कितना सोचते हैं ये पता चले। इसके लिए टर्म 2 में कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। तो उसके रिलेटेड अब आपको घबराना नहीं है, क्योंकि सभी टीचर, CBSE सभी टीचर्स की मदद से पैन इंडिया सारे स्कूलों में ये प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग भी आपको दी जाएगी कि कैसे इस कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन को हम सॉल्व करें। ठीक है, तो न्यूज तो आपको पता चल गई, लेकिन अब आप घबरा रहे हो क्या? घबराने की जरूरत नहीं है, सिर्फ तैयारी करने की जरूरत है। और टर्म 2 की तैयारी तो हमने ऑलरेडी चैनल पे शुरू कर दी है, तो हमारे साथ जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए और आप जरूर सफल होंगे। Thank you so much.